नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राजू। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हम आपको ये दो सेटअप बॉक्स दिखाते हैं, एल आर छब्बीस डब्लू और एल आर सत्ताईस आई। दोनों में फ़र्क क्या है, दोनों कितने कितने रुपए के आते हैं, दोनों में बस ज़्यादा ज़्यादा सौ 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 रुपये का ही अंतर है, ज़्यादा फ़र्क दोनों में नहीं है। और दोनों ही बहुत अच्छे सेटअप बॉक्स हैं। दोनों में क्या फ़र्क आता है और दोनों किस तरीके से काम करते हैं मैं आपको बता देता हूँ आज। और वीडियो को पूरा देखें तभी आपकी समझ में आएगी कौन सा सेटअप बॉक्स आपको लेना चाहिए और कौन सा नहीं लेना चाहिए, कौन सा नया है कौन सा पुराना मॉडल है। मैं आपको आज सारी चीज़ बता दूंगा। सबसे पहले आ जाते हैं हम, यह है हमारा मॉडल छब्बीस डब्लू। यह सेटअप बॉक्स अपने टाइम का सबसे सुपरहिट सेटअप बॉक्स है और आज भी चल रहा है। और ये देखिए, सबसे पहले free to air setup box है और H D ready setup box है, एच डी दस हज़ार अस्सी डी एल एन ए। और ये हमारा लाइव प्रोग्राम, इसमें पेन ड्राइव में आप कोई भी प्रोग्राम जो आपका डी डी free dish पर चल रहा हो उसे पेन ड्राइव में रिकॉर्ड करके आप देख सकते हैं। इसमें D L N A four G support है और इसमें आप जो है फोर जी क्या आप जिस चीज़ का भी नेट दोगे ये उसी से कनेक्ट हो जाएगा। फाइव जी का नेट दोगे तो उससे भी कनेक्ट हो जाएगा, ये सभी से कनेक्ट हो जाता है। और इसमें देखिए जो भी हर चीज़ इसमें बढ़िया काम कर जाती है। इसमें एक अडेप्टर, ये सब चीज़ यहाँ पर लिखी हुई जो जो इस बॉक्स के अंदर मिलेगा हमें, एक लीड रिमोट अडेप्टर और एक H D M I cable, ये सारी चीज़ें मिलेंगी एक सेटअप बॉक्स। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये इसका एम आर पी भी लिखी हुई है, मॉडल नंबर भी यहाँ पर सब लिखा हुआ है सेटअप बॉक्स पर। और हम इसे आपको खोल करके भी दिखाएंगे कौन सा बॉक्स कितने कैसे कलर का आता है। और यहाँ पर देखिए सब इसके बारे में सब लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले करके पढ़ सकते हैं। और बस इसमें इतना ही आता है, यूट्यूब चला सकते हो, डी एल एन है, ये दो चीज़ इसमें आपको इनबिल्ड मिल जाती हैं और लाइव रिकॉर्डिंग। और अब देखिए ये हमारा इस टाइम का इस नया सेटअप बॉक्स है, बिल्कुल इसी से पिछले महीने का ये सेटअप बॉक्स है और L R twenty seven I. इसमें लाइव रिकॉर्डिंग कर सकते हो, एच डी दस हज़ार अस्सी पर है, डी एल एन है, वाईफाई सक्षम है। बिना इसमें दोनों में से किसी में भी आपको एक चीज़ और बता दूं, ये दोनों में से किसी में भी आपको डोंगल एंटीना बिल्कुल लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो डोंगल एंटीना आता है मार्केट में कोई सा भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें डोंगल एंटीना दोनों सेटअप बॉक्स में इनबिल्ड है। इसमें डोंगल एंटीना दोनों में से किसी में ख़रीदने की आपको ज़रूरत नहीं है। और इसमें देखिए वाईफाई सक्षम है और इसमें देखिए बिना डिश एंटीने के भी आप फ्री चैनल देख सकते हो, बिना डिश एंटीना लगाए भी फ्री चैनल देख सकते हो। और एक चीज़ बता दूं, डिश एंटीने पे अलग चैनल आते हैं और इंटरनेट से चलाओगे वाईफाई या मोबाइल के नेट से तो अलग चैनल आते हैं। ये मत सोचना दोनों में एक जैसे चैनल आते हैं, दोनों में अलग अलग चैनल आते हैं। डिश एंटीने से हमें लगभग सौ से डेढ़ सौ के बीच में चैनल मिलेंगे देखने को और अगर आप वाईफाई से चलाओगे, इसमें दो ढाई सौ ऐसी चैनल मिलेंगे, फिर भी ज़्यादा चैनल हमको देखने को नहीं मिलते हैं। बहुत से यूट्यूब पर बोलते हैं कि सारे चैनल चलते हैं, साढ़े चार सौ की साढ़े चार सौ, ऐसा कुछ भी नहीं है। वह सब झूठी वीडियो हैं। इसमें लगभग आधे ही चैनल चलते होंगे, जितने उसमें दिखाए गए हैं साढ़े चार सौ तो उसके आधे ही चलते होंगे, ये नहीं है सारे के सारे चलें। ठीक है, फुल चैनल बिल्कुल नहीं चलते हैं। कहीं आप ये सोचो कि जितने हमें दिखाए गए हैं इतने ही चलेंगे, नहीं चलेंगे, बिल्कुल नहीं चलेंगे। और बहुत अच्छा set top box है, क्योंकि उसमें कुछ चैनल पेड चैनल होते हैं, सारे फ्री टू एयर चैनल नहीं होते हैं, इसीलिए वह नहीं चलते हैं। जो फ्री टू एयर चैनल है वही चलते हैं, पेड चैनल हमारा कोई नहीं चलता। कहीं आप पेड चैनल के चक्कर में लो कि इसमें पेड चैनल चलेंगे, पेड चैनल हमारा कोई नहीं चलता, only free to air channel चलते हैं। ये फ्री टू एयर बॉक्स है, इसमें पेड चैनल आपका कोई नहीं चलेगा। और इसमें देखिए आपको एक ऑप्शन और दिया गया है, यूट्यूब, डी एल एन ए और वाईफाई से ही चैनल चला सकते हो, wireless D D free dish. और miracast का ऑप्शन इसमें बहुत अच्छा दिया गया है, इसमें miracast का ऑप्शन भी है। इसमें miracast आप अपने मोबाइल की स्क्रीन जो है टीवी में देख सकते हैं। इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है पहले ही, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस पर जा कर के देख लेना, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। और मैं चलिए ओपन करके मैं दिखा देता हूँ। ये फ्री टू एयर बॉक्स है, पेड चैनल नहीं आते हैं इसके अंदर। कहीं आप इसे पेड चैनल के लिए बारे में मुझसे ये कमेंट करो कि पेड चैनल आते हैं नहीं आते हैं, पेड चैनल इसमें कोई नहीं आता। चलिए मैं दिखा देता हूँ। इसमें देखिए एक अडेप्टर आता है, बारह वोल्ट एक एम्पेयर का अडेप्टर है ये। और एक देखिए इसमें हमें रिमोट मिल जाता है। ये देखिए इस तरीके का रिमोट बहुत अच्छी क्वालिटी में, बहुत हैवी, कंपनी अच्छी है तो रिमोट भी अच्छे ही देगी। बहुत इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है lripl, रिमोट इंडिया लक्ष्मी। और ये देखिए एक एच डी एम आई मिलती है, एक set top box मिलता है। ठीक है, इसे मैं हटा देता हूँ। अब दिखाऊंगा दोनों को set top box कैसे कैसे मिलते हैं दोनों में। अब हम छब्बीस डब्लू को ओपन करते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ छब्बीस डब्लू एल आर छब्बीस डब्लू, ऐसे हम ओपन कर लेते हैं। और देखिए एक हमें इसमें ऐसा रिमोट मिलता है, रिमोट दोनों आपस में काम कर जाते हैं, सेम टू सेम रिमोट है, सिर्फ बॉडी ही चेंज है, दोनों एक ही रिमोट काम कर जाते हैं। दोनों ही बेस्ट क्वालिटी के रिमोट है, lripl के ही खुद के, बहुत बढ़िया रिमोट है, हैवी क्वालिटी के रिमोट हैं। और ये देखिए H D M I lead इसमें भी मिल जाती है हमें, और दो एम्पेयर का एक अडेप्टर इसमें भी हमें, सॉरी एक एम्पेयर का बारह वोल्ट अडेप्टर हमें इसमें मिल जाता है। ये बारह वोल्ट का एक एम्पेयर का अडेप्टर है। और देखिए इसका भी हम set top box निकाल लेते हैं।
ये देखिए, हम इसका set top box निकाल कर आपको दिखा देते हैं। पहले ये देखिए, छब्बीस डब्लू set top box है। इसका जो ये ग्रीन कलर है, ये इसकी पहचान है, ये छब्बीस डब्लू है। इनके जो set top box के जो ये हैं, ये जो ऊपर का कवर है, इससे ही इसकी पहचान होती है, बाकी इनमें कोई पहचान नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यही इनकी पहचान है दोनों बॉक्स की। ये देखिए, ये हमारा सत्ताईस आई है, इसमें miracast भी है, डी एल एन भी है, यूट्यूब भी है और वायरलेस फ्री डिश भी है। और ये हमारा छब्बीस डब्लू है, इसमें यूट्यूब है, डी एल एन है, बस यही इसमें चीज़ दी गई है और कुछ नहीं है। देखिए दोनों सेम टू सेम बॉक्स हैं, ये देखिए कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ बस ये जो ढक्कन है यही इनका मॉडल नंबर है, ये जो ऊपर का कवर है इनका यही इनका मॉडल नंबर है। मैं पीछे से दिखा दूं, अब पीछे से भी देख लीजिए, ये दोनों का एंटीना है, एंटीना जो है एल एन बी इन है और यू एस बी है। ये यहाँ पर अपनी पेन ड्राइव, शादी ब्याह की पेन ड्राइव आप यहाँ पर चलाकर देख सकते हैं या कोई मूवी पिक्चर भी देख सकते हैं जो आपको देखना हो। यहाँ ये दोनों में एच डी एम आई है और यहाँ पर देखिए थ्री आर सी पोर्ट है, एक थ्री आर सी सॉकेट है ये दोनों में। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो है बारह वोल्ट इनपुट के लिए जैक हैं। दोनों सेम टू सेम बॉक्स हैं, कोई फ़र्क नहीं है। बस इनका जो मॉडल नंबर होता है यही ढक्कन होता है और बाकी चलने में फीचर्स दोनों के बिल्कुल अलग-अलग हैं और बहुत बढ़िया set top box हैं। अगर इनके set top box के बारे में कोई जानकारी आपको लेनी हो या आपको कहीं से नहीं मिले तो डायरेक्ट आप हमसे कॉल करके भी मंगा सकते हैं, हम आपको यह प्रोवाइड करा देंगे ऑल इंडिया। आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।